Welcome to Easy Notes for your online study channel. आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, बहुत टाइम से मेरे पास क्वेरी आ रही थी कि मैम Home Science का जो पेपर आया था 2022 में उसको सॉल्व करवा दीजिए, दिखा दीजिए कि किस तरीके के क्वेश्चंस आए थे। तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं दिसंबर 2021 जून 2022 साइकिल का जो लेटेस्ट Question paper है जो 12 जुलाई को हुआ था एग्ज़ाम Home Science का। यहाँ पर हम आपको क्वेश्चन दिखाने जा रहे हैं कि किस तरीके के क्वेश्चंस आए थे, साथ ही उनके आंसर। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही लाइक कर लीजिए, क्योंकि यह एक्सक्लूसिव है। ये जो वीडियो है ये सिर्फ आपको हमारे चैनल पर ही दिखाई देगा। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। क्वेश्चन नंबर वन था इन द सीरीज ऑफ, चलिए मैं हिंदी में पढ़ती जाऊंगी, आप लोग इंग्लिश में देख लेना जिसको जल्दी जल्दी पढ़ना है, क्योंकि जल्दी ही इस Question paper को कंप्लीट भी करना है। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षणों की श्रृंखला में सबसे हाल ही का 2019-20 का जो है वो कौन सा है? Option number C N F H S five. साथ ही इसका एक्सप्लेनेशन दिया गया है, ध्यान से देखते जाइएगा। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण फाइव 2019-20 में किया गया। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण संपूर्ण भारत में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण के संदर्भ में भारतीय परिवारों के एकत्र किए गए विभिन्न नमूने का एक बहुस्तरीय सर्वेक्षण है, जो राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर प्रजनन, शिशु बाल मृत्यु दर, परिवार नियोजन, एनीमिया आदि की जानकारी प्रदान करता है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। Question number two, deficiency of sorry अंतर्भूत कारक का अभाव किसका मार्ग प्रशस्त करता है? जल्दी देखिए भाई, option number D pernicious anaemia और विटामिन बी बारह की कमी। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। विटामिन बी बारह के अवशोषण में मदद करता है। अंतर्भूत कारक की कमी से विटामिन बी बारह की कमी होती है, जो पर्निशियस एनीमिया का मुख्य कारण है। और इसके अलावा इसके बारे में ये जो डिटेल है इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, जो 12 जुलाई को पूछा गया क्वेश्चन था। क्वेश्चन था कि शरीर द्वारा उपार्जित कार्बन डाइऑक्साइड का विभाजन अब जब आहारी चयापचय के दौरान शरीर द्वारा उपयोग की जाने वाली ऑक्सीजन से किया जाता है तो इसे क्या कहते हैं? सही answer option number B respiratory exchange ratio. ये कैसे निकाला जाता है, इसका सूत्र क्या है? शरीर द्वारा उपार्जित सी ओ टू का विभाजन जब आहारीय चयापचय के दौरान शरीर द्वारा उपयोग की जाने वाली ऑक्सीजन से किया जाए तो इसे श्वसन विनिमय अनुपात कहते हैं। सी ओ टू के उत्पादन की दर अपॉन ओ टू के उपभोग की दर, इस सूत्र से ये निकाला जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर, आहार की बारंबारिता संबंधी प्रश्नावली में सामान्यतः क्या चीज़ शामिल होती है?
सीधे चलते हैं इसके आंसर पे। क्वेश्चन नंबर फोर और ऑप्शन नंबर डी आंसर इसका सही है, यानी आहार की बारंबारता संबंधी प्रश्नावली में सामान्यतः खाद्य वस्तुओं और उपयोग उपभोग की बारंबारता अनुक्रिया श्रेणियों की एक सूची सम्मिलित होती है। आहार बारंबारिता प्रश्नावली एक सामान्य आहार मूल्यांकन उपकरण है जिसका उपयोग पोषण और स्वास्थ्य संबंधी अध्ययन के लिए किया जाता है। उदाहरण भी दिए गए हैं। अब ये पी वाई क्यू इंपॉर्टेंट है, क्या यहाँ से क्वेश्चन रिपीट होगा? यस, रिपीट हो भी सकता है। और अगर क्वेश्चन सेम रिपीट नहीं भी होता है तो ये जो आप एक्सप्लेनेशन पढ़ रहे हैं यहाँ से तो क्वेश्चन ज़रूर आएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, यदि किसी वयस्क महिला का कद 150 सेंटीमीटर है तो ब्रोका के सूचकांक के द्वारा उसके आदर्श वजन की जो गणना होगी वो क्या होगी? सही आंसर ऑप्शन नंबर सी 50 किलो। कैसे निकालते हैं? ब्रोका इंडेक्स ऊंचाई माप का उपयोग करके शरीर के आदर्श वजन की गणना की जाती है। ब्रोका इंडेक्स को पाल ब्रोका ने विकसित किया था। सूत्र है आदर्श वजन इक्वल टू ऊंचाई माइनस हंड्रेड, यानी किसी वयस्क महिला का कद अगर 150 सेंटीमीटर है तो ब्रोका के सूचकांक में क्या करेंगे? आइडियल बॉडी वेट यानी 150 सेंटीमीटर माइनस हंड्रेड, तो क्या आंसर आ जाएगा? 50 किलो। यानी जो भी वजन दिया गया है उसमें आपको 100 को माइनस करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, यदि खाद्य सेवा का एक मालिक बहुदिशात्मक उपागम अपनाता है लेकिन समन्वय और एकीकरण के बारे में काम कार्य प्रदर्शन करता है तो इस उपागम का किस उपागम के रूप में सर्वोत्तम वर्णन किया जा सकता है? Question number six, option number D, shotgun उपागम। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जल में पैथोजीन्स के एक संकेतक के रूप में सर्वाधिक सामान्यतः उपयोग किए जाने का तरीका जिसका खाद्य पदार्थों में विस्तार किया गया है जो है कॉलीफॉर्म। सही आंसर है कॉलीफॉर्म। स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा सारे, यहाँ पर ये जो दिए गए हैं, ये जो क्वेश्चन है, जो इसके एक्सप्लेनेशन है, टाइम है, स्क्रीनशॉट लीजिए। जल में रोगाणुओं की उपस्थिति का पता लगाने के लिए कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया को एक संकेतक के रूप में उपयोग किया जाता है। कॉलीफॉर्म एक ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है जिनका उपयोग पानी के संदूषण के स्तर का अनुमान लगाने, पानी में उपस्थित अन्य हानिकारक सूक्ष्म जीवों का पता लगाने के लिए एक संकेतक के रूप में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर एट, कौन सा पादप रेशा है? सही answer option number B, sisal. Sisal एक पादप रेशा है। सीसल अगेव सिसलाना के पौधों की पत्तियों से प्राप्त होने वाला रेशा है। इसका उपयोग किसमें होता है? चटाई, रस्सी, ब्रश, बैग, कालीन में। अरामिड और एनिडेक्स संश्लेषित रेशे होते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, कौन सा कपड़ा एक खुली जालीदार संरचना बनाने के लिए बुलाई और टक टक टंकों से बने हुए बानक बुनाई वाला कपड़ा है? सही आंसर है लकोहटे।
लैकास्ट फैब्रिक मुख्यतः कपास फैब्रिक से बनाया जाता है, परंतु इसकी बुनाई बड़ी लूप की तरह अथवा जालीदार होती है और इन कपड़ों के कपड़ों से खेलकूद वाले जूते, कपड़े आदि बनाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, किसी डॉबी संलग्न द्वारा उत्पादित दानेदार सतह वाली कोई निकट रूप से बना हुआ कपड़ा कौन सा होता है? क्वेश्चन नंबर टेन ध्यान से देखिएगा। चलिए, सही आंसर है option number A Barthia. Option number A Barthia. Barthia dobby संलग्न द्वारा उत्पादित दानेदार सतह के रूप में बना हुआ एक वस्त्र है। यह ट्विल बुनाई से तैयार किया जाता है। टूटे हुए रिब बुनाई का प्रभाव देते हैं। गोट्स का यहाँ पर क्या फुल फॉर्म होता है? जल्दी से इसका फुल फॉर्म आप लोग कमेंट करेंगे कि क्या आंसर सही है। गोट्स, तैयारी चल रही है आप सभी की, अभी फरवरी वाला एग्ज़ाम है, फिर जून का एग्ज़ाम है, तो आप जिस भी एग्ज़ाम में आप अप्लाई करना चाह रहे हो उसमें ये Question paper आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। तो जल्दी से बताएँ गोट्स स्टैंड्स फॉर। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी गोट्स का पूरा नाम है ग्लोबल ऑर्गेनिक टेक्सटाइल स्टैंडर्ड। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त ऑर्गेनिक टेक्सटाइल मानक है। गोट्स द्वारा कच्चे माल की कटाई से लेकर वस्त्र निर्माण, लेबलिंग तक के मानदंडों को प्रमाणित किया जाता है और इसकी स्थापना 2006 में हुई थी। Question number twelve, the cross sectional view of mercerised cotton fibre under the microscope looks, यानी सूक्ष्मदर्शी के अंदर कोई मर्सरीकृत कपास रेशा का अनुप्रस्थ दृश्य कैसा प्रतीत होता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, गोलाकार। इस क्वेश्चन का सही आंसर है गोलाकार। तुरंत इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये जो इम्पोर्टेंट आपके एक्सप्लेनेशन है, जब आप इसका स्क्रीनशॉट लोगे तो क्या होगा, आप उस चीज़ को पढ़ोगे, है ना, तो उसको ज़रूर से स्क्रीनशॉट लेते चलिए। कौन संकीर्ण कफ पर एक लित लंबी पूर्ण बाही है? ऑप्शन नंबर बी, बिशप। संकीर्ण कफ पर एक लित लंबी पूर्ण बाह को बिशप बाह कहते हैं। इन बाहों में बॉटम से फुलर और टॉप पर इकट्ठा करके चुन्नटें डाली जाती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कौन सा एक फैशन अंगीकरण सिद्धांत नहीं है? तो सही आंसर है ट्रिकल डायगोनल। ट्रिकल डायगोनल क्या है? फैशन अंगीकरण सिद्धांत नहीं है, जबकि trickle down, trickle across, trickle up है। देख सकते हैं ये वाला क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन का तुरंत ही स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि ये आपका पूरा एक्सप्लेनेशन है इस क्वेश्चन का। ट्रिकल अप सिद्धांत फैशन का सबसे नया सिद्धांत है, ट्रिकल डाउन फैशन का सबसे पुराना सिद्धांत है, ट्रिकल अक्रॉस सिद्धांत क्षैतिज प्रवाह सिद्धांत है।
फैशन के तीन सिद्धांत हैं और कौन-कौन से हैं इसको नोट डाउन कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बहुत आराम से Question paper करा रही हूँ और ये Question paper आपको कहीं जल्दी जल्दी नहीं मिलेगा, तो आप लोगों को जो चीज़ मिल रही है उसको अच्छी तरीके से पढ़िए और सॉल्व करिए। व्यापार के प्रकार के अनुसार निम्नलिखित में से किसे उद्यमी के रूप में वर्गीकृत नहीं किया जाता है? तो सही आंसर है थोक व्यापार को। उद्यमियों में किस किस को शामिल करते हैं? व्यावसायिक, निगमित उत्पादक और औद्योगिक उद्यमियों को। उद्यमी कौन होता है? जो अपने रचनात्मक विचारों के माध्यम से किसी व्यवसाय को विकसित करता है और आर्थिक संसाधनों को संयोजित करता है एवं उपक्रम में निहित विभिन्न जोखिम अनिश्चितताओं का उचित प्रबंधन भी करता है। कमरे के भीतर किसी बिंदु पर दिन के प्रकाश का जो गुणक है वो क्या होगा? Option number C, intensity of light यानी प्रकाश की तीव्रता। कमरे के भीतर किसी बिंदु पर दिन के प्रकाश का गुणक प्रकाश की तीव्रता कहलाती है और दृश्य प्रकाश की वह मात्रा जो किसी स्रोत से एक सेकंड में उत्सर्जित होती है प्रकाश की तीव्रता कहलाती है। Act that governs consumer dispute is, answer करिए इस क्वेश्चन का। अधिनियम जो उपभोक्ता विवादों से संबंधित है वो कौन सा है? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर 17, सही आंसर है ऑप्शन नंबर 1, उपभोक्ता के अधिकारों की रक्षा के लिए अनुचित व्यापार प्रथाओं, भ्रामक विज्ञापन, उपभोक्ता अधिकारों के उल्लंघन से संबंधित मामलों को, मा, मामलों को रोकने के लिए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम का प्रावधान किया गया। 24 दिसंबर 1986 को राजीव गांधी की पहल पर उपभोक्ता संरक्षण विधेयक संसद में पारित किया गया। राष्ट्रपति द्वारा हस्तांतरित होने के बाद देश भर में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लागू हुआ। A mark that ensure that project environment friendly, mark जो यह सुनिश्चित करता है कि उत्पाद पर्यावरण हितैषी हैं उसे क्या कहते हैं? इको मार्क कहते हैं। ये क्या करता है? इससे पता चलता है कि जो भी प्रोडक्ट है वो पर्यावरण के अनुकूल है। इसकी स्थापना 1991 में की गई थी। ये भारत मानक ब्यूरो का द्वारा जारी किया प्रमाण चिन्ह है। क्वेश्चन नंबर 19, कौन प्रबंधन का नियंत्रण कार्य नहीं है? प्रबंधन का नियंत्रण कार्य इनमें से कौन सा नहीं है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, कार्य निष्पादन के मानक स्थापित करना। ये आपका जुलाई 2022 में पूछे गए Home Science के क्वेश्चन है जिसे आप सॉल्व कर रहे हैं। परिवेश जिसमें समाज और संरचना संबंधी तत्व शामिल होते हैं कहते हैं लघु परिवेश, micro environment. Which of the following aim to improve thermal comfort and reduce energy use in residential building? किसका उद्देश्य आवासीय भवनों में तापीय आराम में वृद्धि करना, ऊर्जा के प्रयोग को कम करना है? ऑप्शन नंबर डी, गृह।
ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को। गृह का पूर्ण रूप है एकीकृत प्राकृतिक आवास आकलन, यानी green rating for integrated habitat assessment, full form गृह का। इसकी स्थापना 2007 में की गई, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा की गई है। ये ग्रीन रेटिंग है आवास आकलन के लिए। Take a screenshot. Question number 22, व्यापक विकासात्मक विकारों की रेंज तीक्ष्ण विकास से लेकर मंद विकार तक होती है, उसे क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 22, सही answer option number B, autistic spectrum विकार। क्या चीज़ होती है ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम विकार? एक जटिल विकासात्मक विकलांगता या विकार, इससे ग्रसित बच्चों में ऐसे व्यवहार या रुचियां होती हैं जो सामान्यतः असामान्य प्रतीत होती हैं। ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर के संकेत और लक्षण कौन-कौन से हैं? Take a screenshot. क्या लक्षण होते हैं इसके? स्क्रीनशॉट लेते चलिए। Biological changes in elderly do not result in, वृद्धजनों में कौन सा जैविक परिवर्तन नहीं होता है? Change in the IQ, IQ में बदलाव। कोई व्यक्ति जो सात साठ साल से अधिक की कालानुक्रम आयु का है तो उसे वृद्ध के रूप में परिभाषित किया जाता है और उसके आईक्यू में परिवर्तन नहीं होता है, जैविक परिवर्तन नहीं होता है। ब्रूनर ने उन रोमन विद्वानों द्वारा उपयोग में लाई गई यथार्थता के प्रतिनिधित्व के तरीकों के रूपरेखा तैयार की जिन्होंने विश्व के बारे में उनकी अवधारणात्मक समझ विकसित की थी। क्वेश्चन नंबर 24, सही आंसर क्या होगा? Option number A, enactive, iconic and symbolic, अभिनय, अनुप्रतीकात्मक और प्रतीकात्मक। संज्ञानात्मक मनोवैज्ञानिक जेरोम ब्रूनर ने बौद्धिक विकास के संदर्भ में तीन संज्ञानात्मक मॉडल दिए। कौन से? इनएक्टिव, आइकॉनिक और सिंबॉलिक। स्क्रीनशॉट लेते चलिए, क्योंकि अगर पीडीएफ देंगे तो उसका क्या होगा कि आप लोग पढ़ोगे नहीं। अभी क्या है, आप लोग पढ़ते जाओगे और साथ ही में उसको आप लोगों के अंदर ये भी होगा कि हाँ भाई हमने स्क्रीनशॉट लिया है, उस चीज़ को हमें पढ़ना है। बाकी जिसको भी ये पीडीएफ चाहिए उसको चैनल का सब्सक्रिप्शन लेना होगा वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ वाला, ठीक है। जो भी वन नाइन्टी नाइन वाला रुपीज़ वाला सब्सक्रिप्शन लेगा उसको मिलेगा ये पीडीएफ। विकासात्मक मनोवैज्ञानिक विकास के मुख्य सिद्धांत, मुख्य क्षेत्रों जैसे संज्ञानात्मक, सामाजिक, संवेदात्मक विकास के बारे में संबंधों पर अधिकाधिक ध्यान केंद्रित कर रहे हैं, वो क्या है? ऑप्शन नंबर सी, अलेक्टिक सैद्धांतिक उन्मुक्तता। क्या चीज़ होती है ये? स्क्रीनशॉट ले लीजिए तुरंत। अगला देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, यौन पुनर्जागृति का समय जब यौगिक, यौनिक आनंद का स्रोत परिवार के बाहर का कोई व्यक्ति होता है, वह अवस्था कौन सी है? जननिक अवस्था। मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत के कई चरण हैं जिसमें आपके मौखिक चरण, गुदा चरण, लिंग प्रधान अवस्था, अवयवकता और जननेंद्रिय अवस्था आती है।
इसको स्क्रीनशॉट लीजिए, आपके Home Science में पूछा गया क्वेश्चन है। लड़ाई झगड़ा करना मुख्यतः एक पारंपरिक पुरुषोचित भूमिका की विशेषता है और रोना मुख्यतः एक पारंपरिक स्त्रीयोचित भूमिका की विशेषता है। ये किसका उदाहरण है? Option number B, gender typing का। यानी स्त्रियां जनरली रोती हैं और अगर बात करें लड़ाई झगड़ा जनरली किसका जो है लक्षण माना जाता है? पुरुषों का। उसके बाद ये क्वेश्चन नंबर 28 हिंदी में देखिए इसे। किस सिद्धांत में सुधार सुझाव दिया जाता है कि किसी मशीन की भांति संगठित जीवन, संगठित शरीर रचना आपूर्ति में समय बीतने के साथ ह्रास होता है। यह प्रक्रिया निर्धनता और कमजोर पोषण जैसे पर्यावरणीय दबावों से प्रभावित होती है। सही आंसर ऑप्शन नंबर 1, टूट फूट सिद्धांत। टूट फूट सिद्धांत के अनुसार उम्र बढ़ने के फलस्वरूप शरीर की कोशिकाएं ऊतकों में क्षति होती जाती है और यह सिद्धांत जीव वैज्ञानिक अगस्त वीजमैन द्वारा दिया गया था। पीएम पोषण शक्ति निर्माण योजना को पहले के किस कार्यक्रम से प्रतिस्थापित किया गया? MDM. MDM mid day meal school feeding कार्यक्रम जो था उसकी जगह पे अब क्या आ गया है? पीएम पोषण। 1925 में शुरू किया गया था मिड डे स्कूल फीडिंग कार्यक्रम। उसके बाद अगर हम बात करें सितंबर 2021 में इसको बदलकर क्या कर दिया गया? प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना। क्वेश्चन नंबर 30, वह प्रतिदर्श जो सार्वजनिक बोलचाल के लिए उपयुक्त माना गया लेकिन संप्रेषण का एक तरफा प्रतिदर्श है, उसे किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? ऑप्शन नंबर डी अरस्तु। ऑप्शन नंबर डी अरस्तु। तुरंत ही इसका स्क्रीनशॉट ले, जिसको ये कंटेंट फ्री में चाहिए स्क्रीनशॉट लेते जाइए। अरस्तु का संचार मॉडल एक रेखीय मॉडल है जिसमें पारस्परिक संचार की तुलना में सार्वजनिक संचार पर अधिक जोर दिया जाता है। एक तरफा प्रतिदर्श है अरस्तु का रेखीय संचार। Gatekeepers are important for the following communication. यहाँ पर पेपर 1 के क्वेश्चंस भी डाल दिए गए हैं। सही आंसर है गेट कीपर जनसंचार में महत्वपूर्ण है। क्या होता है जनसंचार में गेट कीपर यह तय करता है कि कौन सी सूचना अथवा जानकारी व्यक्तियों को दी जानी चाहिए और कौन सी नहीं देनी चाहिए। गेट कीपिंग का विचार कर्ट लेविन के द्वारा दिया गया। Question number 32, a scientific method which employ reflective thinking pattern is, कौन सी वैज्ञानिक विधि है जिनसे प्रतिबिंबित चिंतन पैटर्न अपनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 32, सही answer option number B, reflective thinking pattern अपनाया जाता है, यानी चिंतनशील प्रकृति। चर्चा की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं, इसको आप स्क्रीनशॉट लेंगे सबके सब।
अगला क्वेश्चन, यदि कोई कार्यक्रम समन्वयक किसी समुदाय को विभिन्न खाद्य वस्तुओं की उपलब्धता का मूल्यांकन करना चाहता है तो कौन सी पीएलए विधि का उपयोग करता है या वो कर सकता है? सही आंसर मौसमी आरेख। PLA participatory learning and action गुणात्मक अनुसंधान विधि है। विधि मौसमी आरेख का उपयोग करते हैं पीएलए में। उन्नत भारत अभियान किसको समर्थन प्रदान करता है? उन्नत भारत अभियान। आप में से कितने लोगों ने Home Science का एग्ज़ाम दिया था जुलाई 2022 में, वो देख लें कि कहाँ पे उनसे किस चीज़ में गलती हुई। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, उन्नत भारत अभियान ग्रामीण विकास के लिए कौशल निर्माण, आर्थिक सशक्तिकरण को समर्थन प्रदान करता है। इसकी औपचारिक शुरुआत 2014 में शिक्षा मंत्रालय द्वारा की गई थी। इसका उद्देश्य देश के उच्च शिक्षा संस्थानों को गाँवों से जोड़ना है। क्वेश्चन नंबर 35, सुंदरलाल बहुगुणा ने हमारे देश में निम्नलिखित में से किस आंदोलन का नेतृत्व किया? सही answer option number B, Chipko आंदोलन, वनों को काटने से रोकने के लिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, पूर्व परीक्षण माध्यमों में भिन्नताओं के लिए अथवा अन्य कारकों पर सांख्यिकीय रूप में समीकृत करने वाले समूहों अथवा सहचरों का कारक जानने हेतु अनुसंधानकर्ता संदेह करता है, वे उस आश्रित चर को प्रभावित कर सकते हैं। ये जानने के लिए हम किस चीज़ का प्रयोग लाते हैं? Option number C, ANCOVA. ANCOVA क्या चीज़ है ये जानने के लिए हम एनकोवा का प्रयोग करते हैं। एनकोवा मॉडल अनोवा का ही विस्तार है। ये किसी भी मॉडल में सहविचरों के प्रभावों को सांख्यिकीय रूप से नियंत्रित करने की एक ऐसी विधि है जिसमें एक प्रतिरूप चर के रूप में लिए जाने वाले गुणात्मक चर के साथ दोनों प्रकार के चर शामिल होते हैं। स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, ये मत सोचिएगा कि नहीं भाई स्क्रीनशॉट कैसे लें, पॉज कर लीजिए, वहीं से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तुरंत रोक लीजिए वीडियो को। एक अध्ययन जो कि विद्यार्थियों की उपलब्धियों पर किसी शैक्षणिक कार्यक्रमों के प्रभावों को जानने के लिए अभिकल्पित है। इस अध्ययन में चर शिक्षा के कार्यक्रम और उपलब्धि कौन सी है? सही आंसर ऑप्शन नंबर वन, स्वतंत्र और आश्रित। क्वैन अंकन पद्धति निर्दिष्ट करती है किस चीज़ के बारे में? क्वैन क्या चीज़ है ये? Question number thirty eight option number C, Quine अंकन पद्धति निर्दिष्ट करती है कि गुणवत्ता परक विधियां किसी परिमाणात्मक डिजाइन के लिए सन्निहित होती हैं। अंक, इस अंकन पद्धति को व्याख्यात्मक मिश्रित विधि भी कहते हैं। इसमें मात्रात्मक गुणात्मक विधियों का एक साथ उपयोग किया जाता है। ठीक है, ये वाला इसकी मुख्य जो मुख्य विशेषता है वो बताई जा रही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, जब आयत चित्र प्रतिदर्श माध्य पर अपने सर्वोच्च बिंदु पर जाता है फिर इस बिंदु के दोनों किनारों पर समान रूप से घटता है तो ये होता है Question number thirty nine, option number one, सामान्य बंटन। इसे क्या कहते हैं? तुरंत इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए सारे के सारे लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर आंकड़ा दिया है, नए जन्मे बच्चों के प्रतिदर्श भारों को प्रदर्शित करता है। एक यहाँ पर डेटा दिया गया है, उसके आधार पर आपको क्वेश्चन का आंसर करने को बोला गया था। यदि नए जन्मे बच्चों के माध्य भार अर्थपूर्ण तरीके से भिन्न अथवा नहीं, इसे आकलित करने के लिए परिकल्पना का जो उचित परीक्षण है वो कौन सा होगा? टी टेस्ट। इसमें कौन सा करा जाएगा परीक्षण? टी टेस्ट किया जाएगा। ये एक प्रकार का सांख्यिकी परीक्षण है। दो संबंधित समूह के औसत और मानक विचलन की तुलना निर्धारित करने के लिए किया जाता है कि वो दो समूह के बीच में उनमें क्या अंतर है। Next question, question number forty one, carbohydrates के वर्गीकरण के अनुसार क्या होता है? इस तरीके के ऑप्शंस दिए होते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही है, मतलब क्या सही है ये पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि अगर मान लीजिए ये क्वेश्चन नहीं भी रिपीट हुआ तो हो सकता है और इससे जुड़ा कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट आपसे पूछ लिया जाए। कार्बनिक यौगिक जो मुख्यतः कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से मिलकर बने होते हैं, तो क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? Option number B. साधारण शर्करा में क्या आता है? ओलिगो शर्करा, जटिल शर्करा। क्वेश्चन नंबर 42, मानव मिति में सामान्यतः उपयोग किए जाने वाले उपकरणों में क्या चीज़ सम्मिलित होती है? देखिए इसका भी सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, मानव मिति शब्द के तुलनात्मक माप को संदर्भित करता है। इसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं? Salter scale, body composition analyser, precision caliper. Hyperglycaemia के क्या कारण हैं? जुलाई 2022 में पूछा गया Home Science का Question paper जो आपके सामने एक्सक्लूसिव हमारे चैनल पर। Option number B, C, D इस क्वेश्चन का आंसर है। यानी हाइपरग्लाइसीमिया एक मेडिकल शब्द है जो मुख्यतः उच्च रक्त शर्करा के कारण होता है। मधुमेह के रोगियों में देखा जाता है, जिनमें इसके कारण है बहुत कम इंसुलिन, इंसुलिन प्रतिरोध, आहार का बढ़ा हुआ सेवन। क्वेश्चन नंबर 44, खाना पकाने की इन विधियों में वायु खाना पकाने का माध्यम है। Air is the medium of cooking in these cooking methods. तो कौन से वो मेथड हैं? ये देखिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए भैया, ये इतना इम्पोर्टेंट है, इतना इम्पोर्टेंट है कि मैं क्या बताऊं। कच्चे भोज्य पदार्थ को खाने योग्य बनाने की कला को पाक क्रिया कहते हैं। और शुष्क विधि यानी वायु द्वारा बेकिंग, रोस्टिंग, ग्रिलिंग, टोस्टिंग, ये सब चीज़ें होती हैं। वसा द्वारा फ्राइंग, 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 यहाँ पर ये चीज़। नम विधि stewing, steaming, boiling, poaching, blanching, मिश्रित विधि ब्रेजिंग। पाक विधियाँ नोट डाउन कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Which of the following are not part of the bed of sewing machine? सिलाई मशीन के आधार का कौन सा भाग नहीं है?
Question number forty five, option number C यानी बी और सी। सिलाई मशीन एक ऐसा यांत्रिक उपकरण है जो किसी वस्त्र या अन्य चीज़ को परस्पर एक धागे या तार से सिलने के काम आती है। सिलाई मशीन के आधार के भाग में फेस प्लेट और प्रेशर फुट नहीं होता है, जबकि feed dog oscillating hook machine के आधार भाग का हिस्सा होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, कौन शरीर की मोटाई बढ़ने का आभास प्रस्तुत करते हैं? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। कौन कौन सा? डायरेक्टली आंसर को देखिए। शरीर की मोटाई मापने का आभास करते हैं कॉलर और कफ, टर्टल नेक और chokers. Question number forty seven, transfer printing की महत्वपूर्ण विशेषता इनमें से कौन सी है? Option number D, option number D यानी इसमें डिज़ाइन देने का लचीलापन निहित होता है, उच्च स्तरीय कुशलता वाली होती है, डिज़ाइन का अच्छी स्पष्टता के साथ मुद्रण होता है। एक्सप्लेनेशन ज़रूर पढ़िए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, मान लीजिए क्वेश्चन ना सही उसके एक्सप्लेनेशन से क्वेश्चन आ जाता है। किन लवणों की उपस्थिति के कारण जल में स्थायी कठोरता पाई जाती है? मतलब पानी में हार्डनेस होती है किसकी वजह से? ऑप्शन नंबर सी, जल की स्थायी कठोरता मैग्नीशियम क्लोराइड, कैल्शियम नाइट्रेट और कैल्शियम सल्फेट के लवणों की उपस्थिति के कारण होती है। रोजर्स के अनुसार नवाचार करने वाले कौन होते हैं? क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? चलिए देखते हैं। Option number one, A, C और ई। रोजर्स ने कहा नवाचार का विचरण नामक सिद्धांत दिया और उन्होंने कहा जो नवाचार करने वाले होते हैं सुशिक्षित होते हैं, जोखिम पसंद करने वाले होते हैं और बाहरी वातावरण से अच्छी तरीके जुड़े होते हैं, यानी उनको पता है कि बाहर मार्केट में क्या हो रहा है। क्या क्या सामंजस्य के सिद्धांत के पहलू हैं? Question number fifty, line and shape, size, संरचना यानी टेक्सचर, आइडिया यानी विचार, प्रोपोर्शन यानी समानुपात, एफ कलर यानी रंग। तो सामंजस्य के सिद्धांत के जो पहलू हैं वो है option number C, A B C D E. यानी यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो क्या होगा? रेखा और आकार, माप, संरचना और रंग, सामंजस्य के सिद्धांत के पहलू। तो यहाँ पर मैं आपको 50 क्वेश्चंस इसके करवा दिए हैं मैंने पी वाई क्यू। बाकी के पी वाई क्यू के 50 क्वेश्चन अगर आप देखना चाहते हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और कमेंट में नेक्स्ट लिखना बिल्कुल भी मत भूलें, ठीक है। चलिए, thank you very much, God bless you, take.